हेलो एवरीवन, तो अब हम बात करेंगे डिफेंस स्ट्रक्चर्स इन cnidaria, जो कि ऐसे स्ट्रक्चर्स जो कि coelenterata के जो मेंबर्स हैं उनको ऑफेंस एंड डिफेंस में यूज़ होते हैं, तो वो होते हैं nematocyst. Nematocyst में आ, का स्ट्रक्चर क्या होता है, किन सेल्स के अंदर ये प्रेजेंट हैं और how many types of cnidoblast या nematocyst किस कितने तरह के होते हैं और इनका इवर्ट होने का मीन्स किस तरह से ये आ, बाहर आते हैं एंड प्रे जो होता है उसको किल करते हैं, ये सारा कुछ अब हम इसमें देखेंगे। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो coelenterata है उसको cnidaria भी बोलते हैं और ये जो cnidaria वर्ड है वो आया है नीडोब्लास्ट सेल या नीडोसाइट सेल से, और ये वही सेल्स हैं जिनके के अंदर ये डिफेंसिव स्ट्रक्चर nematocyst प्रेजेंट होते हैं। तो जो nematocyst होते हैं इनको स्टिंगिंग सेल्स भी बोला जाता है, और ये जो स्टिंगिंग सेल्स हैं ये एक्चुअली सेल्स नहीं हैं, दीज आर ऑर्गेनिलीज जो कि प्रेजेंट होते हैं सेल्स नीडोब्लास्ट या नीडोसाइट्स सेल में, और इन्हीं नीडोब्लास्ट या नीडोसाइट सेल्स की वजह से phylum coelenterata को हम cnidaria भी बोलते हैं। अब क्या होता है, जैसे कि पता है कि ये जो प्रेजेंस है डिफेंसिव स्ट्रक्चर का nematocyst का, वो एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है phylum coelenterata का, मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है phylum coelenterata का। अब ये प्रेजेंट तो हमने देखा टेंटिकल्स में होते हैं। जब हम एनाटॉमी पढ़ रहे होते हैं हाइड्रा की तो हम देखते हैं कि nematocyst कहाँ पे प्रेजेंट है, टेंटिकल्स के आ, से प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ओरल रीजन में प्रेजेंट है। तो ये वहाँ पहुँचे कैसे? क्या ये टेंटिकल्स में ही बने? नहीं, ये टेंटिकल्स में नहीं बनते। ये क्या होता है, एपिडर्मिस में जो स्पेशलाइज्ड इंटरस्टिशियल सेल्स होती हैं वो इनको बनाती हैं, और एपिडर्मिस से ये माइग्रेट करते हैं मीजोग्लिया में, और मीजोग्लिया से होते हुए ये अमीबॉइड मूवमेंट करते हुए चले जाते हैं टेंटिकल्स में। तो तीन लेयर्स होती हैं, ठीक है, तीन लेयर्स होती हैं। एक होता है epidermis, this is the epidermis, then आती है mesoglea, this one, and then आती है गैस्ट्रोडर्मिस। तो एपिडर्मिस, एपिडर्मिस से मीजोग्लिया में आते हैं, मीजोग्लिया से अमीबॉइड मूवमेंट करते हुए ऊपर की तरफ टेंटिकल्स में चले जाते हैं। यानी कि गैस्ट्रोडर्मिस में, याद रखिएगा, गैस्ट्रोडर्मिस में नीडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट नहीं होती हैं, ठीक है। एपिडर्मिस में फॉर्मेशन होता है, वहाँ मैच्योर होते हैं और मीजोग्लिया के थ्रू होते हुए they move to, they migrate to tentacles by the amoeboid movement. अब हम देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ नीडोब्लास्ट, यानी कि वो सेल्स जिनके अंदर nematocyst प्रेजेंट होते हैं। तो नीडोब्लास्ट का स्ट्रक्चर हम देख लेंगे तो ऑलरेडी हमने nematocyst का स्ट्रक्चर भी समझ लीजिए देख लिया। तो ये जो है वो उसका स्ट्रक्चर दिया हुआ है, ये इवर्टेड है and the first one is normal, जहाँ पे ये जो बल्ब है वो अंदर की तरफ है, ठीक है।
और दिस इज़ द जहाँ पे थ्रेड जो है वो इवर्ट करके बाहर आ चुका है। तो इसमें जब हम देखेंगे, अभी हम वन बाई वन एक एक स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे तो आपको ये देखने को मिल रहा है कि it is a oval pear shaped rounded structure है। दिस इज़ द नीडोब्लास्ट और इस नीडोब्लास्ट के अंदर एक कैप्सूल जो है वो प्रेजेंट है। दिस इज़ द निमेटोसाइट्स, ठीक है, दिस इज़ द nematocyst, अंदर जो कैप्सूल प्रेजेंट होता है। इस कैप्सूल के अंदर हम देखेंगे nematocyst के अंदर एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। This is the bulb like structure present है और इस बल्ब लाइक स्ट्रक्चर के एंड पे ऑपरक्यूलम प्रेजेंट होता है। ये एक लिड होती है, तो जब ये इबर्ट होगा तो ये जो लिड है वो ओपन हो जाएगा ऑपरक्यूलम, और ये जो पूरा बल्ब है वो बाहर की तरफ आ जाएगा और ये जो थ्रेड है वो स्प्रेड हो जाएगा, बाहर की तरफ इजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ साइड में न्यूक्लियस दिख रहा है, एक, एक साइड में लेसो प्रेजेंट होता है। लेसो क्या करता है कि ये जो nematocyst है इसको बाहर नहीं जाने देता। जिस टाइम पे ये जो थ्रेड बाहर निकल रहा होता है उस टाइम पर ये nematocyst को अंदर होल्ड करके रखता है। इसके बाद हम देखेंगे कि जो थ्रेड है उसका जो एंड होता है वो थोड़ा सा सॉलिड होता है, जिसे हम बट या शाफ्ट बोलते हैं, जिसपे कि spine like structures barbs present होते हैं। एंड अंदर की तरफ जो है इसमें छोटे-छोटे थ्री रोज ऑफ बार्ब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये भी हम सारा कुछ देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं नीडोब्लास्ट का स्ट्रक्चर। तो अभी हमने देखा कि ये ओवल या राउंडेड स्ट्रक्चर है जिसके एक साइड में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। अब नीडोब्लास्ट जो होता है उसके ये इसके अंदर अभी हम देख रहे हैं कि ओवल या पियर शेप्ड एक ब्लैडर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ठीक है। स्टिंगिंग कैप्सूल जो है वो प्रेजेंट होता है। इसी स्टिंगिंग कैप्सूल को हम nematocyst बोलते हैं। अब देखिए इसके अंदर जो जो प्रेजेंट है structure, this is the nematocyst, this is the cnidoblast cell बाहर वाली। अब nematocyst में क्या क्या है, इसके अंदर एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, अभी हमने देखा बल्ब लाइक स्ट्रक्चर है जो कि किससे मिलकर के बना होता है, काइटिन से बना होता है या काइटिन लाइक मटेरियल से बना होता है। And this bulb is filled with a poisonous fluid जिसे कि हम हाप्नोटॉक्सिन बोलते हैं, और यही हेप्नोटॉक्सिन जो है वो हेल्प करता है टू किल द प्रे। ये एक पॉइजनस फ्लूइड है जो कि प्रे की बॉडी में जाता है और उसे किल कर देता है। और ये मिक्सचर होता है प्रोटीन्स और फिनॉल्स का, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ से देख सकते हैं। ये नीडोब्लास्ट था, ये nematocyst प्रेजेंट है, इसमें एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है और ये जो बल्ब लाइक स्ट्रक्चर है ये फिल्ड रहता है विथ हिप्नोटॉक्सिन जो कि प्रोटीन्स और फिनॉल से बना हुआ है। अब <clears throat> यहाँ देखिए ये जो बल्ब है इसके एक एंड पर लिड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिसे हम ऑपरक्यूलम बोलते हैं। तो जब ये इवर्ट होके बाहर आएगा तो देखिए लिड लाइक स्ट्रक्चर ओपन हो गया, ऑपरक्यूलम है ये, <coughs> राइट। तो ये दे रखा है कि एक तरफ क्या प्रेजेंट होता है, ऑपरक्यूलम प्रेजेंट होता है। ये देखिए यहाँ पे लिखा है, हाँ। और इस बल्ब के एक एंड पे एक्सटेंड करता हुआ long hollow hollow tube like filament present होता है जो कि राउंडेड रहता है अराउंड द पॉइजनस सैक। इस फिलामेंट को हम थ्रेड ट्यूब बोलते हैं and base of the thread tube is swollen to form a shaft. तो ये क्या बोल रहे हैं कि ये जहाँ पे बल्ब एंड हुआ वहाँ से ये थ्रेड निकल रहा होता है, थ्रेड ट्यूब निकलता है। और ये जो थ्रेड ट्यूब होता है इसका जो बेस होता है, इस थ्रेड ट्यूब का जो बेस होता है, ठीक है, ये सॉलिन स्ट्रक्चर होता है। एंड इस सॉलिन स्ट्रक्चर को, ये जो मोटा सा स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको हम शाफ्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शाफ्ट बोलते हैं, या फिर ठीक है इसको हम क्या बोल देते हैं, शाफ्ट बोलते हैं। और इसको एक नाम और भी देते हैं, this is known as a butt या शाफ्ट। तो ये जो थ्रेड ट्यूब निकला इसका जो बेस है वो सॉलिड पोर्शन है एंड इसको हम बट या शाफ्ट बोलते हैं। इस बट या शाफ्ट पे तीन बड़े स्पाइंस देखने को मिलते हैं, ये देखिए, ठीक है, थ्री बड़े लार्ज स्पाइंस देखने को मिलते हैं। इन लार्ज स्पाइंस को हम बोलते हैं बार्ब। क्या बोल देते हैं? बार्ब बोलते हैं, ठीक है। जो लार्ज स्पाइंस देखने को मिलते हैं उन्हें बार्ब्स बोलते हैं। और तीन स्मॉल रोज दिखती हैं माइन्यूट स्पाइंस की, जिन्हें हम बोलते हैं बार्ब्यूल्स। एंड ये जो शाफ्ट होता है वो एक्सटर्नली बाहर से कवर्ड रहता है by a lid like structure जिसे हम ऑपरक्यूलम कहते हैं, ठीक है। तो ये जो शाफ्ट है, ठीक है, ये जो शाफ्ट है वो नीचे की तरफ उसके बेस पे हमने देखा कि ये जो स्ट्रक्चर लिड लाइक स्ट्रक्चर हमें हमने देखा था यहाँ पे ऑपरक्यूलम प्रेजेंट रहता है, ठीक है।
तो जब ये क्लोज रहता है, ठीक है, जब ये इवर्टेड फॉर्म में नहीं होता उस टाइम क्या होता है कि ये जो थ्रेड होता है, ठीक है, वो इसको इसके अराउंड, बल्ब के अराउंड क्वाइल्ड रहता है, क्वाइल्ड रहता है। और जब ये इवर्ट हो जाता है तो ये थ्रेड जो है वो बाहर की तरफ आ जाता है। इस पर तीन लार्ज स्पिक्यूल्स, स्पाइंस प्रेजेंट हैं जिन्हें हम बार्ब्स, बार्ब्स बोल देते हैं, और जो स्मॉल स्पाइंस होते हैं उन्हें हम बोलते हैं बार्ब्यूल्स। इसके बाद हम देखेंगे एक चीज़ और देख लेते हैं कि इनके जो है अदर नेम्स भी होते हैं। एक बार इसको एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पर उन्होंने मेंशन नहीं किया कि जो बड़े वाले स्पाइंस होते हैं इन्हें बार्ब्स बोलते हैं, और इसके साथ साथ बार्ब्स को हम शाफ्ट भी बोलते हैं, S H A F T, shaft भी बोलते हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ है, बार्ब्स को शाफ्ट भी बोलते हैं, और जो छोटे वाले बार्ब्यूल्स होते हैं उनको हम स्पाइंस भी बोलते हैं, ठीक है। जो बार्ब्स के बाद जो छोटे वाले होते हैं उनको हम स्पाइंस भी बोलते हैं और बार्ब्यूल्स भी बोलते हैं। ऑपोक्यूलम हमने देख लिया, लिड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहता है ये जहाँ पे शाफ्ट के बेस में। अब हम देखते हैं नीडोसिल या ट्रिगर क्या होता है, ठीक है। तो नीडोसिल या ट्रिगर ये आपको यहाँ पे दिख रहा है, एकदम एंड में एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ये this one is cnidocil. Cnidocil क्या होता है कि जो नीडोब्लास्ट का आउटर एंड होता है वो फ्रीली प्रोजेक्ट करता है बियॉन्ड द एपिडर्मिस सरफेस, ठीक है, as a tiny pointed hair like projection present रहती है, जिसको कि हम नीडोसिल या ट्रिगर कहते हैं। मतलब कि जो एकदम नीडोब्लास्ट का जो आउटर एंड है वो प्रोजेक्ट करता है एज अ नीडोब्लास्ट या ट्रिगर, और नीडो नी, सॉरी नीडोसिल या ट्रिगर बोलते हैं। और नीडोसिल में क्या होता है, दो तो सेंट्रल नीडोसिल होते हैं, ठीक है। सेंट्रल नीडोसिल में क्या होता है, एक तो सेंट्रल कोर होती है और उसको सराउंडिंग सपोर्ट करती हुई रॉड्स होती हैं, ग्रुप ऑफ रॉड्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। तो नीडोसिल, ये नीडोसिल ही अभी हम आगे देखेंगे कि इसी नीडोसिल की हेल्प से जब स्टिमुलेशन जो है वो लेता है ऑर्गेनिज्म तो आगे जा कर के जो DEFENCE MECHANISM है वो स्टार्ट होता है। It is a sensory in function. और जो नीडोसिल है, नीडोसिल का जो कोर होता है उसका, उसमें जो फाइबर का अरेंजमेंट है वो नाइन प्लस टू होता है, यानी वो सिमिलर है सिलम के, ठीक है, सिलियम के सिमिलर इसका पैटर्न नाइन प्लस टू पैटर्न देखने को मिलता है। इसके बाद इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्टडी में देखने को मिला है कि इसके साइटोप्लाज्म में, नीडोब्लास्ट के साइटोप्लाज्म में other cell organelles like endoplasmic reticulum, ribosomes, Golgi bodies, mitochondria and multivesicular bodies भी देखने को मिलती हैं। इसके बाद हमने देखा कि यहाँ पे कंट्रक्टाइल मसल फाइबर्स भी प्रेजेंट होते हैं एंड एक और स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है लासो, जिसका कि हम फंक्शन देख चुके हैं कि ये nematocyst जो होता है उसको होल्ड करके रखता है जब ये जो थ्रेड है वो बाहर की तरफ इवर्ट होता है। तो this was the structure of cnidoblast. अब हम देखेंगे कि nematocyst का अकरेंस, अकरेंस ऑफ nematocyst, ये प्रेजेंट कहाँ होते हैं। तो we know that, uh, जब हम हाइड्रा को देखते हैं, ठीक है, अदर coelenterata को देखते हैं, तो ये जो nematocyst है वो ओरल रीजन में प्रेजेंट है, टेंटिकल्स पे प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, टेंटिकल्स पे प्रेजेंट होते हैं। और ये किस तरह से एग्जिस्ट होते हैं, they are present in the form of pneumocyst batteries, ठीक है, बैटरी ऑफ nematocyst के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। बैटरीज ऑफ nematocyst में क्या होता है कि दो बड़े, अ, जो nematocyst होते हैं वो सेंटर में प्रेजेंट होते हैं और उनको सराउंड करते हुए ten to twelve small nematocyst present होते हैं और ये मिल करके बैटरी ऑफ nematocyst बनाते हैं, ठीक है, और ये बैटरी ऑफ nematocyst के फॉर्म में ही प्रेजेंट होते हैं। चलिए देख लेते हैं कहाँ आकर होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम ये सिंगल फॉर्म में स्कैटर्ड होते हैं, बट समटाइम्स बहुत रेयर है कि ये ग्रुप्स में प्रेजेंट होते हैं। और ये तो हमने देखा था throughout the epidermal region, जहाँ पे भी गैस्ट्रोडर्मिस में तो प्रेजेंट नहीं होते, तो throughout the epidermal region of cnidarian body में ये प्रेजेंट रहते हैं, एपिडर्मिस में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। और ये जो बेसल डिस्क होता है वहाँ पे ये नहीं देखने को मिलते हैं, through out the body present है बट, uh, बेसल डिस्क में ये प्रेजेंट नहीं होते हैं। अब ये हमने देखा कि ओरल रीजन में ज़्यादा अबंडेंट होते हैं, ठीक है, और टेंटिकल्स में ज़्यादा, अ, प्रेजेंट होते हैं। और एक किस फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, बैटरीज ऑफ nematocyst. अभी बैटरीज ऑफ nematocyst क्या है, बैटरीज ऑफ nematocyst में दो लार्ज सेंट्रल nematocyst प्रेजेंट होते हैं और उनको सराउंड करते हुए ten to twelve small nematocyst present होते हैं and this is known as the batteries of nematocyst. और बैटरीज ऑफ nematocyst की फॉर्म में ही ये टेंटिकल्स में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और टेंटिकल्स में ये कहाँ, टेंटिकल्स में जो सेल्स होती हैं एपिथेलियो मस्कुलर सेल, ठीक है, एपिथेलियो मस्कुलर सेल से ये प्रोजेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं।
All these large and small nematocysts are enclosed within a single large epitheliomuscular cell. अब ये कह रहा है कि जो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ये टेंटिकल्स में फॉर्म नहीं होते, ये कहाँ से ये फॉर्म हुए होते हैं एपिडर्मल रीजन में। हमने देखा ना स्पेशल इंटरस्टिशियल सेल होती है एपिडर्मिस में, वहाँ पे ये फॉर्म होते हैं और बाद में ये टेंटिकल्स में माइग्रेट हो जाते हैं, ठीक है। और म-, जब माइग्रेशन हो रहा होता है उस टाइम पर आ, क्या होता है, ये क्लस्टर बना लेते हैं गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में, और बैटरीज ऑफ, मतलब इनका क्लस्टर जब बन जाता है तो बैटरीज ऑफ nematocyst के बन जाता है, और ये बैटरीज ऑफ nematocyst हमें टेंटिकल्स में देखने को मिलती हैं। अब आता है इनका DEFENCE MECHANISM काम कैसे करता है। तो आपको नीडोसिल याद होगा, हमने देखा था नीडोसिल आउटर मोस्ट जो प्रोजेक्शन हमने देखा था एपिडर्मल का, तो वो नीडोसिल ही ऑर्गन है जिसका स्टिमुलेशन होगा, पार्ट है जिसका जब स्टिमुलेशन होगा तो आ, उसके स्टिमुलेशन के बाद ही पूरा का पूरा ये प्रोसेस स्टार्ट होगा। और ये याद रखना है कि स्टिमुलेशन के लिए सिर्फ मैकेनिकल, ऐसा नहीं है कि फूड का टच हो गया तो ओपन हो जाए, मैकेनिकल और केमिकल स्टिमुलेशन दोनों की ही ज़रूरत पड़ती है। अभी तक इसका एकदम एग्जैक्ट मैकेनिज्म तो नहीं पता है, बट ये माना जाता है कि इसमें कोई नर्वस कंट्रोल नहीं है, ये ऑटोमेटिकली क्या है लोकल एक्शंस के थ्रू ही होता है, राइट। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि जो डिस्चार्ज है या एक्सप्लोजन होता है nematocyst का, वो तब होता है जब नीडोसिल जो है वो स्टिमुलेट किया जाता है बाय द फूड, प्रे या एनिमी। और इनको जो है प्रेजेंस ऑफ फूड से ही सिर्फ नहीं होगा, जबकि टच भी चाहिए होगा, क्योंकि प्रेजेंस ऑफ फूड के साथ साथ टच भी चाहिए, ठीक है। और जब ये दोनों ही टाइप के स्टिम्यू-, स्टिमुलस मिलेंगे इसको, तब ये जा कर के प्रोसेस जो एक्सप्लोजन की है वो nematocyst की वो स्टार्ट हो पाएगी। यानी कि केमिकल एंड मैकेनिकल दोनों तरह के स्टिमुलेशंस चाहिए। अब इसका एग्जैक्ट मैकेनिज्म तो नहीं पता, ठीक है, ठीक है, लेकिन इसमें नर्वस सिस्टम का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, ये बात क्लियर है। अब होता क्या है कि इसकी जो वॉल होती है nematocyst की, वो जनरली इम्परमिएबल होती है ऑल द टाइम। नॉर्मली जब होता है तो नॉर्मली ये वॉल जो है वो इम्परमिएबल पर होती है, सिर्फ डिस्चार्ज जब हो रहा होता है उसी टाइम पे ये परमिएबल होती है। तो होता क्या है कि नीडोसिल है, ठीक है, दिस इज अ नीडोसिल, ये पूरी बॉडी है। नीडोसिल को स्टिमुलेशन मिला केमिकल और मैकेनिकल, तो इसकी जो वॉल होती है वो हाईली परमिएबल हो जाती है वाटर के लिए, तो बहुत ही रैपिड मूवमेंट होता है वाटर का इनसाइड। जब वाटर का मूवमेंट होगा अंदर की तरफ तो अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, और अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ने की वजह से क्या होगा कि जो ऑपोक्यूलम है, ठीक है, ये जो ऑपोक्यूलम है वो, ये ऑपोक्यूलम जो है वो यहाँ से इधर की तरफ आ जाएगा, ओपन हो जाएगा, और ये जो थ्रेड ट्यूब है वो बाहर की तरफ इवर्ट कर जाएगा।
ठीक है। अब जब ऑपरक्यूलम पे प्रेशर लगा, उस पर फोर्स लगा और वो वाटर की वजह से, ठीक है, तो वो ओपन हो जाता है और जो थ्रेड होता है वो बाहर की तरफ आ जाता है। अब थ्रेड आएगा तो थ्रेड पे जो हमने देखा था बार्स बार्ब्स प्रेजेंट है, माने बड़े वाले स्पाइंस एंड बार्ब्यूल्स जो स्मॉल स्पाइंस थे वो भी बाहर आकर के अनफोल्ड हो जाएंगे। और जब अनफोल्ड हो जाएंगे तो इसी इन्हीं स्पाइंस की वजह से और जो हिप्नोटॉक्सिन्स है इसकी हेल्प से ये प्रे को किल करेंगे या होल्ड करेंगे उसको, ठीक है, फूड को कैप्चर करेंगे। और ये बात याद रखना कि एक बार जब आ, ये जो थ्रेड ट्यूब है वो बाहर इवर्ट हो जाता है तो फिर इसका nematocyst को फिर से यूज़ नहीं किया जा सकता। तो क्या हुआ, एक बार जब एक्सप्लोजन हो गया तो ये जो नीडोब्लास्ट सेल्स हैं वो माइग्रेट कर जाएंगी गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में और वहाँ जाकर के इनका डाइजेशन हो जाएगा, डाइजेस्ट कर दी जाएंगी एंड विद इन 48 our उनका रिप्लेसमेंट रेडी हो जाता है, ठीक है। तो वो वो जो nematocyst है उनको अगेन एंड अगेन यूज़ नहीं किया जा सकता। एक बार एक्सप्लोजन हो गया तो फिर जो है उसके बाद दोबारा 48 आवर्स में उनका रिप्लेसमेंट रेडी हो जाता है। तो this was the mechanism of defence कि किस तरह से nematocyst बाहर आते हैं और आ, आ, फिर वो अपने प्रे या को कैप्चर करने में, किल कर, करने का मैकेनिज्म होता है। इसके बाद आता है टाइप ऑफ nematocyst. तो अभी जो हमने पढ़ा था ना जनरल स्ट्रक्चर, वो जो टाइप था वो पेनिट्रेंट के टाइप का। तो जब भी हम स्ट्रक्चर पूरा डिस्कस कर रहे थे इनका, ये this a complex one जो सबसे ज़्यादा लार्ज है, ये पूरा जो हमने स्ट्रक्चर पढ़ा वो जो टाइप है this is the penetrant type. इसमें कुछ भी स्पेशल नहीं लिखा है, सारा कुछ वही लिखा है क्योंकि हम ऑलरेडी डिस्कस कर सक कर चुके हैं। पेनिट्रेंट टाइप ये सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, लार्ज होता है और जो बाकी आ, आ, बाकी जो nematocyst है उनके कंपेरिजन में पियर शेप्ड बॉडी होती है, हमने देखा था, ठीक है। और जो थ्रेड होता है वो लॉन्ग है, हॉलो है, ठीक है, और बहुत लार्ज बार्ब्स प्रेजेंट होते हैं, स्मॉल स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं, हमने देखा था बार्ब्यूल्स। एंड जब ये जो थ्रेड बाहर आ जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है, तो विद अ बहुत एक एक्सप्लोसिव फोर्स के साथ बाहर आता है और ये विक्टिम की जो बॉडी होती है उसको पियर्स कर देता है और उसमें जो पॉइजनस फ्लूइड होता है हिप्नोटॉक्सिन उसको इंजेक्ट करता है, जिसकी वजह से प्रे जो है वो किल हो जाता है। और उसके बाद एक बार वो जब फेंट हो गया या किल हो गया तो फिर उसको जो प्रे होता है उसको सीज कर लेता है, पकड़ लेता है और उसको अपने माउथ में ले लेता है। तो अभी हमने जो स्ट्रक्चर पढ़ा था ऊपर डिटेल में वो पेनिट्रेंट टाइप का ही था। अब जो दूसरा वाला हम देखेंगे टाइप nematocyst का, this is वॉल्वेंट टाइप। तो वॉल्वेंट टाइप काफ़ी काफ़ी सिंपल होता है, ये जो है काफ़ी स्मॉल होता है, पियर शेप्ड होता है और।
इसका जो थ्रेड है वो स्पाइनलेस होता है, मतलब उसमें ये जो बार्ब्स हैं, बार्ब्यूल्स, ये सब देखने को नहीं मिलेगा। और ये जब डिस्चार्ज होता है ना, तो क्योंकि बिकॉज ये इतना ज़्यादा पावरफुल और ये सब नहीं है, तो ये जो प्रे की बॉडी पे जो हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, ब्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं, उन्हें होल्ड करने का काम करता है। पूरे ऑर्गेनिज्म को होल्ड नहीं कर पाएगा, उनकी प्रे की बॉडी पे जो हेयर और ब्रिस्टल्स प्रेजेंट है उनको पकड़ लेता है, यानी कि ये जो प्रे है उसके मोमेंट को रोक देता है, ठीक है। तो ये होते हैं वॉल्वेंट टाइप के। तो वॉल्वेंट टाइप का अगर डायग्राम देखोगे बहुत ही सिंपल सा होता है, सिंगल राउंड ले रखा होता है इन्होंने, इस तरह से होता है जब ये डिस्चार्ज नहीं होता। और जब ये डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है, जब ये डिस्चार्ज हो जाएगा तो इस तरह से दिखेगा, ठीक है। इस पे ब्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं लाइक दिस। तो ये स्पाइनलेस है, वॉल्वेंट टाइप जो है वो स्पाइनलेस होता है एंड इसको जो है डेस्मोनीम्स भी बोल सकते हैं। It tightly coiled round the small projections, ये हमने डिस्कस कर लिया। जो थर्ड टाइप है दिस इज स्टीरियोलाइन ग्लूटिनेंट nematocyst. तो इनको हम स्मॉल ग्लूटिनेंट ए ट्राइकस आइसोराइजास भी बोलते हैं, ठीक है। और इस तरह के जो nematocyst हैं वो ओवल होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं शेप, शेप में, और इनमें शाफ्ट नहीं होता। शाफ्ट जो हमने देखा था, शाफ्ट क्या होता है कि ये जो थ्रेड होता है उसका जो सॉलन पोर्शन होता है उसे हम शाफ्ट बोलते थे। तो इनके अंदर ये शाफ्ट जो है वो प्रेजेंट नहीं होता है। ये देखिए, बट या शाफ्ट जो है प्रेजेंट नहीं होता है इनके अंदर। स्टीरियोलाइन ग्लूटिनेंट में जो शाफ्ट है वो प्रेजेंट नहीं होता। एंड, uh, ये जो होते हैं इनका जो फंक्शन होता है वो ये इसको अटैचमेंट या एनकरेज करने में हेल्प करते हैं। And they discharge a straight unarmed thread tube open at the tip, ठीक है। और इनका जो फंक्शन है वो क्या है, इसको अटैचमेंट प्रोवाइड करने के लिए होता है। इस, इसका स्ट्रक्चर तो और भी ज़्यादा सिंपल होता है, ठीक है। फाइन इस तरह से थ्रेड प्रेजेंट होता है, इसमें भी स्पाइंस वगैरह कुछ देखने को नहीं मिलते। ये डिस्चार्ज हो गया और ये क्या सबस्ट्रेटम पे अटैचमेंट प्रोवाइड करने का काम करते हैं, सिंपल। फिर लास्ट है स्ट्रेप्टोलिन ग्लूटिनेंट nematocyst. स्ट्रेप्टोलिन ग्लूटिनेंट जो होते हैं ये लार्ज ग्लूटिनेंट या इन्हें हम होलोट्राइकस आइसोराइसस भी बोलते हैं, ठीक है। और इस तरह के जो nematocyst हैं दे आर ओवल सिलेंड्रिकल होते हैं और इनका जो थ्रेड होता है जो लास्ट टाइप होता है this is the streptolin glutinant nematocyst. इनको जो है लार्ज ग्लूटिनेंट या होलोट्राइकस आइसोराइज भी बोलते हैं, रियाज भी बोलते हैं। एंड ये जो है वो ओवल या सिलेंड्रिकल होते हैं और इनका जो ट्यूब होता है उसमें जो शाफ्ट होता है वो बहुत ज़्यादा लंबा होता है, जो कि तीन या चार क्वाइल्स जो है वो बनाता है। एंड इसमें जो है स्पाइरल ऑफ स्मॉल स्पाइंस की स्पाइरल लो स्पाइरल रोप के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। एंड इनका जो फंक्शन होता है वो अटैचमेंट होता है एंड जो स्मॉलर एनिमल्स हैं उनके मूवमेंट को स्टॉप करते हैं, हाइंडर करते हैं, उसमें ये रोल प्ले करते हैं। सो, अगर इसका हम स्ट्रक्चर देखना चाहें तो दिस इज़, इस पर क्या होता है, जब ये इवर्ट होगा तो शाफ्ट जो है प्रेजेंट होता है, ठीक है, और बहुत ही लॉन्ग शाफ्ट जो है वो प्रेजेंट होता है और इस पर जो है स्पाइंस देखने को इस तरह से मिलते हैं। एक बार आप डायग्राम जो है बुक में देख सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा टॉपिक NEMATOCYST का। इफ़ अगर कोई डाउट अराइज होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching, have a nice day.